हाँ भैया, कैसन बा? I hope you all guys are ठीक बा। सो, कल ही कैनन का एक नया कैमरा लॉन्च हुआ है और हम पूरी रात से इसके ऊपर छानबीन ज़बरदस्त तरीके से कर रहे हैं, एकदम न्यूज़ रिपोर्टर की तरह लगे पड़े हैं ताकि हम आपके सामने इसकी इन्फॉर्मेशन ला पाएँ। और जिस कैमरे की बात हम कर रहे हैं इसका नाम है canon r5c। अब ये सी वो वाला सी नहीं है जो हम अपने दोस्तों के लिए यूज़ करते हैं, ये सी है सी फॉर cinema line. और इसमें कुछ ऐसे ज़बरदस्त फीचर डाले हैं कैनन ने कि मतलब मज़ा ही आ गया, मतलब हमारा सोनी अल्फ़ा भी थोड़ा कपा सा गया है, कांप सा गया है, राइट। तो चलिए देखते हैं कि इसमें क्या-क्या फीचर है और मेरे को पर्सनली क्या-क्या फीचर फेवरेट लगे हैं इस कैमरा में। तो भैया शुरू करते हैं इसके वीडियो स्पेक्स के साथ। और सबसे पहला जो इसका सुपर हाईलाइट बोल्ड और इटैलिक में जो फीचर है वो है ये वीडियो 8K शूट कर सकता है, जस्ट लाइक अपने भाई या बहन या जो भी है R5 की तरह 8K 30p तक के रेजोल्यूशन में शूट कर सकता है, और वो भी 12 बिट रॉ मोड में। आप लोगों को पता ही होगा कि रॉ मोड में शूट करने का क्या फ़ायदा है, अगर नहीं पता है तो गूगल कर लो यार, मैं भी पीछे हर वीडियो में आपको ऑलमोस्ट बताता हूँ कि raw is like raw photo, आप उसमें सब कुछ चेंज कर सकते हो, वाइट बैलेंस भी एडिटिंग में ठीक कर सकते हो, हाईलाइट भी रिकवर कर सकते हो, शेडो को भी इंप्रूव कर सकते हो। मतलब रॉ एक, अ, फिल्मी दुनिया में सब कुछ रॉ में ही शूट होता है, आप ऐसे समझ लो। और ये ही नहीं, आप इसमें 8K 60p पे भी शूट कर सकते हैं, जिसको आप 50% स्लो मोशन कर सकते हैं। मतलब आपको 8K रेजोल्यूशन तो मिल ही रहा है, स्लो मोशन करने का मौका भी मिल रहा है इस कैमरा में। बट उसके लिए एक छोटा सा कैच है, वो कैच ये है कि इसमें आपको एक एक्सटर्नल पावर सोर्स के साथ अपने कैमरे को लगाना पड़ेगा, क्योंकि कैनन के द्वारा जो इन्फॉर्मेशन दी गई है उसमें ये बताया गया है कि इसकी जो internal L P E six battery है वो इतनी पावरफुल नहीं है कि वो 8K 60p मोड पे कैमरा को प्रॉपर पावर सप्लाई कर पाए। तो करने का तो आप इंटरनल बैटरी में भी कर लोगे तो हो सकता है आपका कैमरे का ऑटो फोकस बंद हो जाए, मतलब लेंस का ऑटो फोकस बंद हो जाए। तो अगर आप चाहते हो कि आपका कैमरा फुल फंक्शनैलिटी दे तो आप 8K 60p में आपको इसमें पावर बैंक लगाना पड़ेगा, जो कि एक और गुड न्यूज़ है, जिससे ये पता लगता है कि ये कैमरा बैटरी के साथ साथ पावर बैंक पे भी चल सकता है। तो 8K 30p रॉ हो गया, 8K 60p रॉ हो गया, और यहाँ पे रॉ सिर्फ 8K पे ही आके नहीं ख़त्म हुआ है। आप अगर चाहें तो 5.9K भी रॉ रिकॉर्ड कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको 35 mm मतलब APS-C मोड में आना पड़ेगा। और इसमें एक और है 2.9 के रॉ रिकॉर्ड करने का ऑप्शन, लेकिन उसके लिए आपको 16 mm वाले उसमें आना पड़ेगा, जो कि ऑलमोस्ट माइक्रो फोर थर्ड के आसपास की रेंज हो गई है। अब मेरे को नहीं पता कि कोई इंसान फुल फ्रेम कैमरा लेके और माइक्रो फोर थर्ड वाले क्रॉप के साथ क्यों रिकॉर्ड करेगा, मेरे को इस बात को समझ में नहीं आ रहा, बट ठीक है, ऑप्शन है, हो सकता है कहीं काम आ जाए। दूसरी खास चीज़ ये है इस कैमरा के बारे में कि ये जितने भी आप देख रहे हो ना, ये 8K 30 या 8K 60 या 5.9K, ये सारी जो रॉ रिकॉर्डिंग है 12 बिट रॉ, ये सब इंटरनली रिकॉर्ड होगी। आपको ऐसा नहीं है कि आपको कुछ HDMI के थ्रू रिकॉर्ड करना पड़ेगा तभी रॉ में रिकॉर्ड होगा, नहीं, आप इसके अंदर डुअल कार्ड स्लॉट है, एक CF एक्सप्रेस बी लगेगा और एक लगेगा UHS2 compliant SD card.
और आप C F express B type वाले कार्ड में आप रॉ रिकॉर्डिंग रिकॉर्ड कर सकते हैं। और सबसे बढ़िया बात यह है कि ये जो डुअल, मतलब इन लोगों ने ये कार्ड स्लॉट है, इनमें ऐसा सिस्टम बना रखा है कि इसमें आपको प्रॉक्सी रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन मिलता है और रिले रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन है। हालांकि अभी ये नहीं पता लगा है मेरे को कि किस रेजोल्यूशन में, मतलब मेरे को पूरा यकीन है कि आप एटलीस्ट 8K की तो रिले रिकॉर्डिंग नहीं कर पाओगे। ऐसा ज़रूर हो सकता है कि 8K एक कार्ड में आपका रॉ रिकॉर्ड हो रहा हो और दूसरे कार्ड में आप उसको 4K 10 bit 422 record कर सकते हो। और साथ ही साथ इसमें जो रॉ वीडियो का कॉडेक है उसमें आपको रॉ के तीन फ्लेवर मिलते हैं, मतलब तीन क्वालिटी की रॉ मिलती है। एक रॉ एच क्यू, एक रॉ एस टी मतलब स्टैंडर्ड, और एक raw L T which is raw light. ये सबसे हल्की वाली रॉ होगी और जो रॉ एच क्यू होगी वो सबसे भारी वाली रॉ होगी, आपके लिए सबसे हाईएस्ट क्वालिटी निकालेगी। लेकिन दोस्तों चाहे क्या हल्की क्या भारी, जो रॉ वीडियो होती है वो हमेशा आपकी जो नॉर्मल एम पी फोर वीडियो जो हम रिकॉर्ड करते हैं उनसे लाख गुना बेटर होती है, चाहे वो भले ही आप सबसे हल्की वाली रॉ क्यों ना निकाल रहे हो। उसके अलावा आप इसमें एच डी एम आई के थ्रू रॉ आउटपुट भी ले सकते हैं, मतलब कि अगर आपके पास एक एक्सटर्नल रिकॉर्डर है जैसे कि निंजा वी फाइव उस टाइप का, तो आप उसको एच डी एम आई के थ्रू उसमें लगा के और फिर ये सारी वीडियोस को रॉ फॉर्मेट मतलब प्रोरेस में रिकॉर्ड कर सकते हैं उस एक्सटर्नल रिकॉर्डर में। तो एक वो ऑप्शन भी दिया गया है। इसके अलावा इसमें 4K आपको X F A V C four two two ten bit में मिल जाएगा। ये जो एक्स एफ ए वी सी है ये कैनन का हाई एफिशिएंसी तरीके का कॉडेक है वीडियो का, जैसे हमारे सोनी, सोनी में एक्स ए वी सी एस होता है जो थोड़ा सा एम पी फोर से थोड़ा बेटर क्वालिटी निकालता है, इसी तरह कैनन में ये एक्स एफ ए वी सी है जो थोड़ी बेटर क्वालिटी निकालेगा एम पी फोर से। बट दैट बीइंग सेड, ऐसा नहीं है कि इसमें नॉर्मल एम पी फोर का ऑप्शन नहीं है। आप चाहे तो एच डॉट टू सिक्स फाइव या फिर एच डॉट टू सिक्स फोर में भी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। एच डॉट टू सिक्स फाइव में अगर करेंगे तो उसमें आपको टेन बिट फोर टू टू मिलेगी और एच डॉट टू सिक्स फोर जो कि एक नॉर्मल एम पी फोर होता है उसमें आपको, जैसे हम ये वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, जैसे कि ये वीडियो आप देख रहे हैं, ये ऐसी ही वीडियो मिलेगी जो कि आपकी एट बिट फोर टू जीरो होगी। अगली मज़ेदार चीज़ यह है इस कैमरा के बारे में कि इसमें आप जब भी फोर के या फुल एच डी रेजोल्यूशन में वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो वो सारी वीडियो कैमरा के अंदर ही 8K से डाउन सैंपल होगी, मतलब इतना बड़ा फ्रेम आएगा और फिर वो इतना हो जाएगा। तो जिसका मतलब ये है कि वो इतना सारा जो डेटा आपने 8K में कैप्चर किया था वो कंप्रेस होके आपको या तो 4K में मिलेगा या फुल एच डी में मिलेगा। तो अगर आप इसके द्वारा रिकॉर्ड, रिकॉर्ड करी गई 4K और फुल एच डी को एक नॉर्मल कैमरे से कंपेयर करेंगे तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा अत्यधिक मात्रा में डिटेल और शार्पनेस देखने को मिलेगी एज कंपेयर टू एक नॉर्मल कैमरा। इसके अलावा इस कैमरा में जितने भी रेजोल्यूशन हैं, जितनी भी रिकॉर्डिंग सेटिंग्स हैं, फ्रेम रेट है, उन सबको आप लॉन्ग ऑफ और ऑल इंट्रा फॉर्मेट में रिकॉर्ड कर सकते हैं। दोनों ही ऑप्शन दिए गए हैं इसमें। और अगर हम स्लो मोशन की बात करें दोस्तों तो इसमें आप 4K को 120p तक के स्लो मोशन पर रिकॉर्ड कर सकते हैं और साथ में आपको पूरा डुअल पिक्सल ऑटो फोकस मिलेगा।
और साथ में ऑडियो भी रिकॉर्ड हो जाएगा, जो मेरे ख्याल से आर फाइव में शायद अभी नहीं होता है। अब बात करते हैं इसके कुछ दूसरे एनहांसमेंट की, और उसमें सबसे ऊपर सबसे टॉप पे ये आता है कि इस कैमरे के अंदर ऑलरेडी मतलब एक बिल्ट इन फ़ैन लगा हुआ है, जो इसकी ओवर हीटिंग की प्रॉब्लम को उसने पूरा सॉल्व कर दिया है। ये कैमरा अगर आप चाहोगे तो भी इसको ओवर हीट नहीं कर पाओगे। इसमें फ़ैन है, फ़ैन की मल्टीपल स्पीड्स है और वो अपनी लोकेशन और टेम्परेचर के हिसाब से अपने आप स्पीड को चेंज कर सकता है, या फिर आप मैनुअली जाके फ़ैन को ऑफ और ऑन भी कर सकते हो उस कैमरा के अंदर। और इसी की वजह से आप चूंकि ये ओवर हीट का प्रॉब्लम पूरा सॉल्व हो गया है, तो इस कैमरे के अंदर से रिकॉर्ड लिमिट भी हटा दी गई है, जिसका मतलब ये है कि आप अनलिमिटेड टाइम तक रिकॉर्डिंग कर सकते हैं किसी भी वीडियो फॉर्मेट को, किसी भी रेजोल्यूशन को, किसी भी फ्रेम रेट पे। तो मतलब रिकॉर्डिंग अब आपकी कोई रिकॉर्ड लिमिट पे डिपेंडेंट नहीं है, रिकॉर्डिंग डिपेंड करेगी कि आपके उसमें कितनी बड़ी बैटरी लगी है या कितना आपने मेमोरी कार्ड लगा रखा है। और ये सारे फीचर्स को हम देखें तो फिर ये एक बहुत ही ज़बरदस्त कैमरा बन जाता है। मतलब एक कैमरा ऐसा जो आपका एक तो ओवरहीट नहीं होगा, दूसरा उसमें रिकॉर्डिंग की कोई लिमिट नहीं है, तीसरा उसमें पावर बैंक लग सकता है। तो अगर आप ये सारी चीज़ों को ऐड करते हैं तो आपका एक ऐसा कैमरा हो गया जिसमें आप एक मोटा सा पावर बैंक लगा दें और अच्छी सी आप अगर मेमोरी कार्ड लगा दें तो आप बारह-बारह घंटे तक रिकॉर्ड कर सकते हैं बिना टेंशन के कि आपका कैमरा ओवरहीट हो जाएगा या बंद हो जाएगा। और ऐसे कैमरे हमारे डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकिंग के लिए बहुत मतलब डिमांड में रहते हैं। डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकिंग के लिए ऐसे ही कैमरे चाहिए होते हैं। अब बात करते हैं उन फीचर्स की जो मेरे को पर्सनली बहुत पसंद है और पता नहीं क्यों ये कैमरा वाले अपने कैमरों में नहीं डालते। मतलब अभी तक ये फीचर सिर्फ सिर्फ पैनासोनिक और ब्लैक मैजिक डालते थे, सोनी भी नहीं डालता था, कैनन भी नहीं डालता था, नाइकॉन भी नहीं डालता था। लेकिन अब मेरे को लगता है कि क्योंकि कैनन ने इसकी शुरुआत कर दी है तो बाकी लोग भी डालना शुरू कर देंगे। और वो फीचर्स हैं आपके असिस्ट फीचर। ये पहला कैनन का कैमरा है जिसमें आपको wave form monitor, vector scope, false colour, आपको दो तरीके के ज़ीब्रा, एक ज़ीब्रा आप चाहो तो स्किन टोन पे लगा दो और दूसरा ज़ीब्रा आप चाहो तो हाईलाइट मतलब आसमान पे लगा दो ताकि आप सही से एक्सपोज कर पाओ। और दो तरीके के फोकस पीकिंग, ये सारे आपको इस कैमरा में मिलते हैं जो इस कैमरा को बहुत ही अट्रैक्टिव कैमरा बनाता है। आप लोगों को पता होगा या कोई प्रोफेशनल ये वीडियो देख रहा है तो उसको मालूम होगा कि प्रोफेशनल दुनिया में एक्सपोजर को सेट करना, स्किन टोन को सही से कैप्चर करना कितना इंपॉर्टेंट होता है। और ये टूल, यही टूल होते हैं जो आपको वो सही से करा सकते हैं। इसके अलावा और कोई टूल नहीं है। आप कैमरे का एक्सपोजर मीटर देख लो, आप तुक्का लगा लो, आप स्क्रीन पे देख के कर लो, नहीं। अगर आपके पास फॉल्स कलर है या वेव फॉर्म मॉनिटर है तभी आप अच्छे से मतलब एकदम प्रोफेशनल तरीके से अपने एक्सपोजर को सेट कर सकते हो। और इसके लिए अभी तक हम लोगों को मॉनिटर अलग से लेना पड़ता था। अब मॉनिटर प्रोफेशनल शूट में लगाने में कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर आप कोई रन एंड गन सिचुएशन में हो, आप चाहते हो कि आपका सेटअप छोटा सा दिखे, बहुत बड़ा ना दिखे, लोगों की नज़रों में ना आए, तब फिर ये कैमरा के इनबिल्ट टूल बड़े मदद करते हैं। और अभी तक ये किसी कैमरा में होता नहीं था, सिर्फ पैनासोनिक अपने कैमरों में डालता था। तो अब इसमें भी आ गया है। यही नहीं, इसमें अब आप लट फाइल भी इंस्टॉल कर सकते हैं। मतलब अगर आपको पता है कि आप इस पर्टिकुलर या आप जो भी वीडियो शूट कर रहे हैं इसके ऊपर आप कोई लट यूज़ करना चाहते हैं तो आप वो लट अपने कैमरा के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं और आप उसको लगा के वीडियो शूट करें और आपको वो प्रीव्यू दिखाएगा अगर लट लगने के बाद आपका वीडियो एक्चुअली में कैसा दिखेगा। और तब अगर आपको कोई चेंज करना है तो आप अपनी सेटिंग में चेंज कर सकते हैं, ताकि जब आप फाइनली वीडियो को एडिट करने बैठे बैठे और उस पर एक्चुअल में वो लट लगाएँ तो वैसे ही कलर आए सिनेमैटिक जैसे आपने इमेजिन किए थे। फिर इसमें कैनन ने एक और कमाल का फीचर दे दिया है, वो 180 डिग्री शटर एंगल का सपोर्ट। नॉर्मली जितने भी सिनेमा लाइन के कैमरे होते हैं, फिल्म लाइन का कैमरे होते हैं, वो शटर स्पीड फॉलो नहीं करते, वो शटर एंगल फॉलो करते हैं। और शटर एंगल अगर आप जब फॉलो करते हो तो आप सारे कैमरों को आपस में सिंक कर सकते हो, सारे सिनेमा कैमरों को। आप किसी सेट पे हो जहाँ पे तीन सिनेमा कैमरे लगे हैं और आप वहाँ पे अपना Sony A seven S three लेके चले गए तो आपको दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि बाकी के जो दो कैमरे होंगे वो शटर एंगल फॉलो कर रहे होंगे और आपके पास शटर स्पीड होगी, तो मिसमैच हो जाता है। तो इसमें शटर एंगल का ऑप्शन दे दिया है जिसको आप फॉलो करके एकदम प्रॉपर सिनेमा लाइन के साथ सिंक बैठा सकते हो। और साथ ही साथ इसमें आपका time code in and out के लिए एक अलग से टर्मिनल दे रखा है, जिससे आप मल्टी कैमरा शूट में आप इस कैमरा को यूज़ कर सकते हो। आप के बी सी शूट कर रहे हो, आप I P L shoot कर रहे हो या कहीं ऐसे शूट कर रहे हो जहाँ पे चार पांच कैमरे लगे हैं और वो सब एक साथ शूट कर रहे हैं और आपको एडिटिंग के टाइम में उसको सिंक करना है या फिर लाइव ब्रॉडकास्टिंग हो रही है तब आपको सिंक करना है। तो ऐसे ही कैमरे चाहिए होते हैं जिनमें टाइम कोड का ऑप्शन हो, ताकि टाइम कोड की मदद से आप वो सारे कैमरों को आपस में कनेक्ट कर सकते हो, एक चेन बना सकते हो और वो सब एक ही टाइम पे शूट करेंगे और एक मतलब उनके सारे फ्रेम सिंक में होंगे। आप लोगों को पता है कि नहीं, लेकिन फिल्मी दुनिया में एनामॉर्फिक लेंसेज बहुत चलते हैं, स्पेशली हॉलीवुड की फिल्में अगर आप देखेंगे ट्रांसफॉर्मर या और मतलब कोई भी देख लो यार, मैट्रिक्स वैट्रिक्स, सब में एनामॉर्फिक लेंस यूज़ होते हैं। और उनकी खासियत यह है कि उनके बोके जो हैं वो थोड़े से ओवल शेप के आते हैं और जो फ्रेम होता है वो थोड़ा एक्स्ट्रा वाइड होता है और कभी भी लेंस फ्लेयर आएगी तो वो ऐसी नहीं आएगी, वो ऐसी आती है। मतलब आपको वर्टिकल नहीं, वर्टिकल नहीं, हॉरिजॉन्टल। यार मैं मतलब पढ़ाई लिखाई में बहुत कमज़ोर हूँ तो आप खुद समझ लेना, ऐसी वाली वर्टिकल होती है या हॉरिजॉन्टल होती है। तो हॉरिजॉन्टल आपको उसमें वो मिलेगी लेंस फ्लेयर फिल्मों में, उसका सपोर्ट इसमें है। उसका सपोर्ट की क्या ज़रूरत है मैं आपको ये भी समझा देता हूँ। उन लेंसेज में जब आप शूट करते हैं तो आपको फ्रेम सिक्सटीन बाई नाइन नहीं मिलता है। जैसे हम लोग अभी यूट्यूब पे आप देख रहे हो तो ये सिक्सटीन बाई नाइन फ्रेम आता है, उसमें थोड़ा सा फोर बाई थ्री टाइप का फ्रेम आता है जिस फ्रेम में हमारी फ़ोटो खिंचती है। आप अगर कोई फ़ोटो खींच के यूट्यूब में लगाने जाओगे तो आपको साइड में काली पट्टियाँ आ जाएंगी, आपको उस फोटो को बड़ा करना पड़ेगा, वो उस टाइप का फ्रेम आता है। उस फ्रेम को डी स्क्वीज़ करने का ऑप्शन कैमरा के अंदर दिया हुआ है और आप डी स्क्वीज़ करके देख सकते हो कि जब आप एडिटिंग में बैठोगे तब वो फ्रेम कैसा लगेगा। और अभी तक ये आपका पैनासोनिक एस फाइव में भी था ये ऑप्शन और I think S one H में तो है ही, वो नेटफ्लिक्स अप्रूव है। इसके अलावा आपका ए सेवन एस थ्री में भी है ये ऑप्शन और इस वाले कैमरे में इन लोगों ने भी ये ऑप्शन डाल दिया, तो बहुत बढ़िया। अब देखो यार, हर कोई तो रॉ वीडियो शूट करेगा नहीं, मतलब हम लोगों को लालच होता है रॉ वीडियो का, लेकिन रॉ वीडियो बहुत ज़बरदस्त तरीके से स्पेस घेरती है। मतलब आप ऐसे लगा लो कि एक एक फ़ाइल एक एक मिनट की फ़ाइल आपकी पाँच पाँच दस दस जी बी की होती है। तो अगर ये जितनी देर की आप वीडियो देख रहे हो यूट्यूब की, ये जो आप देख रहे हो, अगर इतनी वीडियो मेरे को रॉ में शूट करनी पड़ जाए तो मेरे हो सकता है ढाई तीन सौ जी बी के हार्ड ड्राइव ऐसे ही भर जाएगी। और उसको एडिट करने के लिए और भी ज़्यादा पावरफुल सिस्टम चाहिए एज़ कंपेयर टू नॉर्मल जो हम लोग एडिट करते हैं। तो कैनन ने इसमें हमको पिक्चर प्रोफाइल के ऑप्शंस भी दे रखे हैं, जिसमें आप मतलब बिना रॉ यूज़ करे भी हाई डायनेमिक रेंज कैप्चर कर सकते हो, जैसे कि हमको सोनी में एस लॉग का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे आपके पास एच डी आर का ऑप्शन है, जिसको आप पी क्यू या फिर एच एल जी मोड में कैप्चर कर सकते हो। उसके अलावा इसमें लॉग फॉर्मेट है, जिसमें आपका कैनन का सी लॉग थ्री मिलता है, जो कि अप टू 14 स्टॉप तक की डायनेमिक रेंज कैप्चर करता है। तो अब बात करते हैं इस कैमरा के अंदर कुछ फिजिकल चीज़ों की, जो मैं आपको बताना ज़रूरी समझता हूँ, जो इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो इसमें भाई आईबीएस नहीं है, मतलब इसमें वो जो इन बॉडी इमेज स्टेबलाइजेशन होता है, इसमें आपका सेंसर शिफ्ट होता है और इमेज को जो आपके शेक्स होते हैं उसके लिए कॉम्पनसेट करता है, वो नहीं है। कैनन ने इसमें सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक स्टेबलाइजेशन दिया है। और अगर आप इसको आर एफ लेंस, जो इसमें आर एफ माउंट है, तो आर एफ लेंस अगर आप लगाते हैं और कंपेटेबल लेंस है, तो ये electronic stabilization plus R F lens का जो इनबिल्ट I S होता है वो मिलके आपको अप टू फाइव स्टॉप तक का स्टेबलाइजेशन देगा। और अगर आप आर एफ लेंस नहीं भी लगाते हैं, नॉर्मल कोई मैनुअल लेंस लगाते हैं, कोई सिनेमा लेंस लगाते हैं, तो भी इसमें आपको इलेक्ट्रॉनिक स्टेबलाइजेशन मिलेगा, लेकिन उसके लिए आपका फ्रेम थोड़ा सा क्रॉप होगा। और कैनन का रीज़न ये है इसमें इमेज स्टेबलाइजेशन ना देने का, क्योंकि इमेज स्टेबलाइजेशन की वजह से कैमरा ओवर हीट होता है, तो इन लोगों ने वो हटा ही दिया है इसमें से, ताकि ओवर हीटिंग ना हो कैमरे में और आप कंटिन्यूस रिकॉर्ड कर सकें। दूसरा, फिल्मी दुनिया में अगर आप किसी प्रोफेशनल फिल्म, जो बंदा डीपी है, डीओपी है या सिनेमाटोग्राफर है और जो प्रॉपर फिल्में शूट करता है, वो लोग बाय डिफ़ॉल्ट अपने कैमरे का इमेज स्टेबलाइजेशन बंद कर देते हैं, क्योंकि वो उसको मैनुअली कंट्रोल करना चाहते हैं, वो गिम्बल यूज़ करना चाहते हैं ताकि वो अपने हैंड मूवमेंट को कंट्रोल कर सके, वो कैमरे पे कुछ नहीं छोड़ना चाहते। तो फिल्म मेकिंग स्टैंड पॉइंट से ही ये अच्छा फीचर है, क्योंकि ऑब्वियसली ये सिनेमा लाइन का कैमरा है, तो इसलिए इन लोगों ने ये फीचर इसमें से हटा ही दिया है। और हाँ, जैसे कि मैंने बोला है कि ये आर एफ माउंट है, तो इसमें आपकी आर एफ माउंट वाले सारे अडेप्टर लग सकते हैं, विच मीन्स के आप इसमें आर एफ के साथ साथ ई एफ लेंस भी चला सकते हैं कैनन के पुराने वाले, और साथ ही में आर एफ के जो कुछ ऐसे अडेप्टर भी आते हैं जिनके अंदर built in N D filter होता है। तो इस कैमरे के अंदर कोई एन डी फिल्टर नहीं दिया है, जबकि ये cinema camera है, कैनन को देना चाहिए था, बट उन्होंने नहीं दिया है। आई थिंक उन्होंने वो सी सेवेंटी के लिए रखा हुआ है, सी सेवेंटी में एन डी फिल्टर है, अगर वो सब कुछ इसमें दे देंगे तो फिर वो कैमरा कौन लेगा, राइट। तो इसमें आप वो आर एफ वाला अडेप्टर लगा के, जिसमें बिल्ट इन एन डी है, वो लगा के आप इंटरनल एन डी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो मतलब इसको, इसके लिए अच्छी अच्छी एक्सेसरीज भी मार्केट में अवेलेबल हैं। और इसी से याद आया कि कैनन ने इसमें जो हॉट शू लगाया है वो जैसे सोनी में मल्टी इंटरफेस हॉट शू नहीं होता जिसमें आप डायरेक्टली सोनी के कुछ माइक लग सकते हैं और उनमें तार की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो सीधे कैमरा के हॉट शू से ही पावर ले लेते हैं, बैटरी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। ये वैसा सा हॉट शू है। बहुत सारे माइक्स मार्केट में अवेलेबल है जो आप डायरेक्टली लगाओगे तो वो सीधे इस इंटरफेस में लग जाएंगे, कोई केबल लगाने की ज़रूरत नहीं है, कोई बैटरी लगाने की ज़रूरत नहीं है, वो कैमरा से ही पावर ले लेंगे। इसके बटन में थोड़ा सा चेंज किया है, जो इसका ऑन ऑफ बटन है वो अब थोड़ा डिफरेंट है। वो ऑन ऑफ के अलावा वो सीधे ऑफ होता है, या फिर वो एक तरफ करोगे तो सीधे फोटो मोड पे जाएगा और दूसरी तरफ करेंगे तो वो वीडियो मोड पे जाएगा। और ये सिर्फ कैमरा ऑन नहीं हो रहा है, ये ना पूरा सॉफ्टवेयर कैमरा मतलब दूसरी तरीके से बूट ही हो रहा है। फोटो मोड में अलग तरीके से बूट होगा, वीडियो मोड में अलग तरीके से बूट होगा। फोटो मोड में वो एक डिफरेंट मेन्यू दिखाएगा जो सिर्फ स्टिल से रिलेटेड सेटिंग्स दिखाएगा आपको, उसमें वीडियो का कुछ होगा ही नहीं। और वीडियो मोड में जो वो मेन्यू बूट करेगा वो सारा वीडियोग्राफी से रिलेटेड आपका उसमें सेटिंग होगा, उसमें फोटोग्राफी का कुछ नहीं होगा। और वो ऑलमोस्ट जो वीडियो मोड वाला मेन्यू है वो आपको एकदम याद दिलाएगा, जैसा कि कैनन के जो प्रॉपर cinema line कैमरे होते हैं, आपका सी सेवेंटी हो गया या सी टू हंड्रेड हो गया, ये उस टाइप का मेन्यू है, बहुत ही ईजी और आपको मतलब आराम से समझ में आ जाएगा। तो ये इन लोगों ने अलग-अलग करके बहुत अच्छा करा है कि कन्फ्यूजन ही ख़त्म कर दिया। नहीं तो आपका नॉर्मल मेन्यू होता है, उसी में फ़ोटो वाले फीचर है, उसी में वीडियो वाले फीचर है, इंसान कंफ्यूज हो जाता है कि साला वो मतलब दबंग का डायलॉग याद आ गया। इसके अलावा इसमें तेरह कस्टमाइजेशन वाले बटन है जिनको आप शॉर्टकट असाइन कर सकते हैं जिन पे, और नॉर्मल वो जो इनकी आर फाइव में जो एल सी डी स्क्रीन आती थी जो पूरी तरीके से आर्टिकुलेट हो जाती है और टच स्क्रीन के साथ काम करती है, वो दी है। और इसमें व्यू फाइंडर भी है, बहुत बढ़िया बात। एफ एक्स थ्री में व्यू फाइंडर हटा दिया है सोनी ने, इसमें इन लोगों ने व्यू फाइंडर भी रखा है ताकि आप दोनों काम करो। अगर आप फोटोग्राफी भी करना चाहते हो तो उसमें भी आपको कोई दिक्कत ना आए, और वीडियोग्राफी भी करना चाहते हो तो उसमें भी आपको कोई दिक्कत ना आए। वीडियो मतलब व्यू फाइंडर बहुत काम की चीज़ होती है यार। और इसी से याद आया है कि अगर हम PHOTOGRAPHY फीचर्स की बात करें तो ये कैमरा एकदम आर फाइव है। आर फाइव के जितने फीचर हैं आपको PHOTOGRAPHY वाले, फोर्टी फाइव मेगा पिक्सल का स्टिल, ट्वेंटी एफ पी एस का फास्ट बर्स्ट रेट, सारे ऑटो फोकसिंग मोड, वो focus tracking, I A F, animal I A F, bird I A F, वो लो लाइट परफॉर्मेंस, आपका I S O, I S O, सब कुछ एकदम वैसा ही मिलेगा आपको इसमें। I S O से याद आया कि इसमें आपको अब दो नेटिव I S O मिलते हैं, dual native I S O, base I S O जो है। हमारे कैमरों में क्या होता है कि जब हम I S O सबसे बेस, सबसे छोटा वैल्यू यूज़ करते हैं तो उस टाइम सबसे क्लीन इमेज निकलती है। सपोज अगर आप अपने कैमरे का I S O hundred रखोगे तो उसमें बिल्कुल क्लीन इमेज होगी। फिर आप धीरे धीरे बढ़ाओगे दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, फिर बारह सौ, फिर तो धीरे धीरे करके नॉइस बढ़ना शुरू होती है और एक लेवल पे पहुंच के वो नॉइस इतनी हो जाती है कि आपका फ़ोटो ख़राब हो जाता है। डुअल बेस का मतलब ये हुआ कि आपके, आपका हंड्रेड से शुरू हुआ, वो दो सौ, चार सौ, छः सौ, बारह सौ पहुँचा, और जैसे ही एक लेवल पे पहुँचेगा, जो उस लेवल पे पहुँचते ही एक दूसरा बेस शुरू हो जाएगा, तो आपका I S O फिर से क्लीन हो जाएगा।
तो सपोज आपने 100 से शुरू किया तो 800 पे जाके दूसरा बेस आ जाएगा, तो दूसरा बेस आते ही आपका पूरा फिर से इमेज क्लीन हो जाएगा, उतने क्लीन हो जाएगा जितना 100 पे था वो, ठीक है। फिर वो वहाँ से चलेगा 800 के बाद 1600, 1600 के बाद 3200, जैसे 3200 पे पहुंचोगे फिर से दूसरा आपका बेस चालू हो जाएगा, तो वो इमेज फिर से क्लीन हो जाएगी, फिर आगे धीरे धीरे करके बढ़ना शुरू होगी। तो इसमें डुअल नेटिव मतलब वो आपको बेस डुअल बेस आईएसओ मिलता है, डुअल गेन बोलते हैं शायद इसको, डुअल गेन सर्किट बोलते हैं। मतलब जो मैंने आपको समझाया है वो कॉन्सेप्ट ठीक है, नाम शायद हो सकता है कि मैं गलत बोल रहा हूँ, लेकिन कॉन्सेप्ट यही है। तो इसमें ये मिलता है। बाकी जो नॉर्मल आईएसओ रेंज है वो तो अपनी जो होती है 100 से लेकर और 51,000 वो तो है, वो इसमें है, बट ये काम की चीज़ है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। इस कैमरा में सामने की तरफ एक टेली लाइट लगी हुई है जिससे बहुत मदद मिलती है। अगर आप खुद को रिकॉर्ड कर रहे हैं तो आपको पता लग जाता है उस लाइट को देख के कि कैमरा रिकॉर्डिंग कर रहा है या रिकॉर्डिंग रुकी हुई है। जब रिकॉर्डिंग चल रही होती है तो वो लाइट रेड हो जाती है, जब रिकॉर्डिंग रुक जाती है तो वो लाइट ग्रीन हो जाती है। और ये बहुत हेल्पफुल रहती है और बहुत सारे कैमरों में होती है, आपके एफ एक्स थ्री में भी है, उसमें तो बहुत सारी टेली लाइट्स है। इसमें एक आपका ब्राउज रिमोट है, एक ऐप है जिसकी फंक्शनैलिटी ये है कि आप अपने कैमरे को पूरी तरीके से उस ऐप की मदद से कंट्रोल कर सकते हैं, चाहे आप स्मार्टफोन से चलाएं उस ऐप को या फिर अपने टैबलेट से चलाएं, और रिमोटली आप अपने आप को शूट कर सकते हैं, या आप रिमोट एनवायरनमेंट में आप कैमरा को अटेंड नहीं करना चाहते और दूर से ही कंट्रोल करना चाहते हैं तो उस ऐप का सपोर्ट भी इसमें दिया हुआ है। वेदर सीलिंग की बात करें दोस्तों तो ये एकदम आर फाइव है, मतलब बिल्कुल वैसी ही वेदर सीलिंग मिलेगी, तो कोई टेंशन नहीं है। बारिश में पानी वानी में जाओ आराम से, बिल्कुल डुबो मत देना कैमरा, तब नहीं बचेगा, बारिश वारिश झेल लेगा ये। बस एक जगह पे हमारे यूपी में बोलते हैं लजाए दिया है इन्होंने कैनन वालों ने, वो ये है जो एच डी एम आई पोर्ट दिया है ना, वो अभी भी आपका वो मिनी छोटा वाला H D M I port है। मतलब इनको full size H D M I port देना चाहिए था, full size H D M I, H D M I port अभी भी मिसिंग है इस कैमरा में। इतना अच्छा कैमरा है, सिनेमा लाइन का कैमरा है, पता नहीं क्यों इन लोगों ने full size H D M I port नहीं दिया। वो एक बहुत मतलब यहाँ पे दर्द होता है उसकी वजह से। कीमत की बात करें तो बात करने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि कीमत मेरे को पता नहीं है, लेकिन जो मेरे को पता है वो ये है कि ये कैमरा जब भी मार्केट में लॉन्च होगा आपका जो आर फाइव है उससे लगभग लगभग चालीस हज़ार महंगा होगा। चालीस हज़ार का डिफरेंस होने वाला है इसमें और आर फाइव में। और फीचर्स तो आपने देख ही लिए हैं। देखिए आर फाइव जैसे मैंने पीछे भी बोला कि अपने आप में बहुत कमाल का कैमरा था, बस दो लिमिटेशन थी जो कि इस कैमरा में दूर हो गई है, मतलब आप रिकॉर्डिंग में अनलिमिटेड कर सकते हैं और ओवर हीटिंग की भी टेंशन नहीं है। और जिस टाइप के फीचर कैनन ने इसमें ऐड कर दिए हैं उस फीचर की वजह से ये मतलब ऑलमोस्ट लीडिंग पोजीशन पे आ गया है अभी। अभी अगर मैं ढूंढना चाहूँ कि इसकी टक्कर का कोई और कैमरा है तो मेरे को एक ही कैमरा दिख रहा है, वो है नाइकॉन का Z9, जो कि थोड़ा थोड़ा इसके जैसा ही है। 8K में वीडियो रिकॉर्ड कर रहा है, रॉ वीडियो रिकॉर्ड करता है, इंटरनली रिकॉर्ड करता है और उसमें भी कोई ओवर हीटिंग नहीं है और अनलिमिटेड रिकॉर्डिंग है। 8K raw video recording unlimited है। प्लस फोटो की बात करें तो वो भी 45 मेगापिक्सल पे शूट करता है, उसमें भी फास्ट बस शूटिंग का ऑप्शन है और उसकी भी बॉडी इतनी ही रगेड है, ठीक है। तो यही दो कैमरे हैं और कोई नहीं है मार्केट में। मतलब सोनी भी बेचारा मेरे को पहली बार थोड़ा पिछड़ता हुआ दिख रहा है। हालांकि मेरे को पता है सोनी ज़्यादा देर तक पीछे रहने वाला नहीं है, वो पलट के ज़रूर वार करेगा। इनफैक्ट उनका जो अल्फ़ा वन है उसके अंदर पूरा पोटेंशियल है मतलब टॉप पे आने का। बस एक ही दिक्कत, एक ही जगह पे मात खा रहा है कि उसमें रॉ रिकॉर्डिंग का इंटरनल ऑप्शन नहीं है। उसमें अगर आपको एट के रॉ रिकॉर्डिंग करनी है तो आपको एक एक्सटर्नल मॉनिटर लगाना पड़ेगा, तब होगा। हालांकि ये सारे इंटरनल, मतलब आर फाइव सी जो है ये तो इंटरनल रिकॉर्ड कर रहा है, प्लस ये एट के सिक्सटी कर रहा है। अभी बहुत ही मतलब मेरे ख्याल से एक आध कैमरा भी नहीं है जो एट के सिक्सटी करता हो, ये एट के सिक्सटी कर रहा है। तो ये एक बढ़िया चीज़ है और इसकी वजह से कैनन मतलब टॉप पे आ गया है। और दूसरा इन लोगों ने अच्छा काम ये करा है कि जैसे कि मैंने बोला कि अभी तक कोई भी कैमरा मैन्युफैक्चरर अपने कैमरा में असिस्ट, वीडियो असिस्ट फीचर नहीं डालते थे, वो बस दो डाल दिए कि फोकस पीकिंग डाल दी और जीब्रा डाल दिया, यही ऐसी से काम चलाओ साला। इन्होंने थोड़ा समझा है और सिनेमा लाइन का ट्रू मतलब निकाला। सोनी ने एफ एक्स जो सीरीज़ है, एफ एक्स थ्री जो बनाया उसको सिनेमा लाइन कैमरा बनाया, लेकिन उसमें ना ही उन लोगों ने स्कोप दिया है, ना ही वेक्टर फॉल्स कलर दिया है, ना लट सपोर्ट दिया है, पता नहीं क्या ये। तो अच्छी बात यह है कि कैनन ने डाला तो हो सकता हमारा कुत्ता पागल हो गया है।
मम्मा इसको चुप कराना, लास्ट लाइन रह गई है यार।
सो, ये विचार है मेरा इस कैमरा के बारे में। प्राइस थोड़ा ज़्यादा है लेकिन ज़बरदस्त कैमरा। मतलब अगर आपको एक ऐसा कैमरा चाहिए जो टॉप के फ़ोटो फीचर दे और टॉप के वीडियो फीचर दे, तो फिर अभी तो वो आपको आर फाइव सी और Nikon Z9 ही है और कोई दूसरा कैमरा नहीं दिख रहा है। इनफैक्ट मेरे को आर फाइव सी ज़्यादा बेटर लग रहा है Nikon Z9 से कुछ फीचर्स के लिए। बाकी आप मेरे को बताइए आपका क्या विचार है और आपकी नज़र में ये इन तीनों में से कौन सा बढ़िया कैमरा है, मेरे को कमेंट करके बताइएगा। और मैं जल्दी आपसे अपनी अगली वीडियो लेके मिलता हूँ। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए and I will see you soon. Bye bye.